जो संकल्प हम मन में करते हैं, उस दिशा में चल पड़ते हैं, पोंचने में देर अबेर हो सकता है, है वो हमारे क्षमता है देखें हरे एक वेकती की क्षमता है, क्षमता सीमित है, आसीम क्षमता तो नहीं है और क्षमताओं को बढ़ा सकते हैं अपनी क्षमता योग्यता बढ़ाने के लिए तो योग है देखें ना और दूसरी बात है तू मान के चलो तुम अच्छे हो कुछ मान के चलो, कुछ जान के चलो सब कुछ नहीं जान सकते तो कुछ जान सकते हो ऐसे सब कुछ नहीं मान सब, कुछ मानना पड़ेगा. कोई कहें कि ये जहर है, इसको पीने से मर जाओगे, ये नहीं कर सकते होगे. ने जी, मैं तो पूरा अनुभव करके ही मानूगा, कैसे मान लो? ये तो नहीं कर सकते में अनुभव करूँगा, तब ही मानूगा, मेरा अनुभव में तो नहीं है, आप तो कहते हूं सहर, नहीं, वहाँ तुम्हें मानना पड़ेगा. इश्वर ज्ञान का वस्तु नहीं है प्रेम ज्ञान का वस्तु नहीं है इसलिए ना इश्वर को कोई जाना ना प्रेम को कोई जाना इश्वर को जान नहीं सकते हो, मानो मानने के बाद अनुभूती में आ जाएगा तो इसलिए कहते हैं, कुछ जान के चलो, कुछ मान के चलो, और प्रेम से सब को गले लगाते चलो. तो ये मान के चलो, तेरे बीतर ये सारे अच्छे गुन हैं. दाइवा सुर्व संपत विभागयो में श्री कृष्ण ने बताया, क्या बताया? ये सब दाइवी गुन है, गिन लिया इनोंने. गिन के कह दी, ये सब तुझ में है, अरजुन, तो चिंता न करो. ये सब तुझ में है, अब आशुरी गुन क्या है, ये जान लो, ये बोलते हैं. यह नहीं कहते कि यह दैवी गुन को भड़ाने के लिए तुम कुछ करो ना मानो मैं अच्छा हूँ कभी कोई मा भुरी हुई ना पिता बुरे हुए हाँ अज्ञानी ज़रूर हुए बुरे नहीं इनके अज्ञान के वज़े से गड़़ हुई हुए इसी तरह से तुम एक अच्छा पती हो अच्छा भाई हो अच्छा सब कुछ अच्छे हो यह मान के चलो तब तुम पाओगे वो जो गुन जिसका तुमें अभिलाशा है जिसकी तुमारे चाह है वो अपने आप प्रकट होने लगेगा तेरे बीतर से भई नहीं तो कुछ प्रवचनकार कुछ गुरू ऐसे भी होते हैं ये करो ये करो ये करो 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 और शेशी बोलते हैं क्या करो क्या करो क्या करो इसमें ठक जाते हैं गुरू भी ये करो वो करो ये करो वो करो करा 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 के ठक जाते हैं ये करते-करते ठक जाते हैं। दोनों नहीं, आपी इस बात को जानो, मान के चलो, और निर्विकार्ता और विश्राम, यही आत्मग्यान का मूल बात है। इस चानल को सब्सक्राइब अवश्य करें।